नमस्कार दोस्तों, सीरीज नंबर 27 sub inspector उप निरीक्षक भर्ती में इंटरव्यू के दौरान पूछे गए rpsc मेंबर के द्वारा सभी क्वेश्चंस का डिस्कस अब हम सीरीज नंबर 27 में करने वाले हैं। हालांकि ये सभी सीरीज बैक टू बैक मैं आपके सामने अपलोड कर रहा हूं, जो कि आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल इसमें होंगी। तो चलिए शुरू करेंगे आज के इस वीडियोस को, बात करेंगे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की तरफ जो rpsc मेंबर के द्वारा कैंडिडेट से पूछा गया है। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट अगर बात करें तो पानी का पीएच का मान कितना होता है, यानी value of pH of the water how much कितना होता है। मैं आपसे बता दूं, शुद्ध पानी का पीएच जो है वो सात होता है और सामान्य रूप से सात से कम पीएच होने के बाद में वो अम्लीय यानी कि एसिड माना जाता है। अगर सात से अधिक पीएच का मान हो तो वो अपने बेस के रूप में होता है, यानी कि क्षार के रूप में होता है। और सतह जल प्रणालियों में पीएच के लिए सामान्य सीमा जो है वो 6.5 से 8.5 के बीच में आंकी गई है। और भूजल प्रणालियों की बात करें तो यहाँ पे पीएच की श्रेणी जो है 6 से लेके 8.5 के बीच में यहाँ पे है। उसके बाद में डब्ल्यू एच ओ यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अनुसार 100 से लेके 150 टीडीएस के पानी को सही तरीके से अपन बताया गया है, यानी पीने योग्य बताया गया है, जिसमें 300 टीडीएस से कम लेवल वाले पानी के स्वाद में काफ़ी अच्छा होता है और 900 टीडीएस में ज़्यादा वाले स्वाद में काफ़ी खराब होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो संविधान की कौन सी अनुसूची में प्रथम संविधान संशोधन द्वारा यहाँ पे शामिल किया गया है। काफी अच्छा क्वेश्चन है, आप लोग इसको अटेम्प्ट कीजिएगा। हालांकि आप लोग इसको जानते भी होंगे इसका आंसर। तो मैं आंसर की अगर चर्चा करूं तो वो नौवीं सूची है जिसमें प्रथम संविधान संशोधन का यहाँ पे जोड़ा गया था, शामिल किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो यहाँ पे क्वेश्चंस आपका आ चुका है, एक फुटबॉल टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं, यानी कि आपकी फुटबॉल की एक, एक साइड जो होती है उसमें कितने टोटल प्लेयर्स यहाँ पे प्ले करते हैं, यानी कि खेलते हैं। तो मैं आपको बता दूं टोटल खिलाड़ी जो हैं ग्यारह खिलाड़ी होते हैं। इस प्रकार से टोटल फुटबॉल की टीम जो है उसमें बाईस खिलाड़ी होते हैं। अगर इस बात करें फुटबॉल की रिलेवेंट इंफॉर्मेशन की तो मुख्य रूप से इसको सॉकर के नाम से जाना जाता है, जो कि दुनिया के सबसे लोकप्रिय खेलों में से एक खेल माना जाता है। यह एक सामूहिक खेल भी माना जाता है और इसमें ग्यारह खिलाड़ियों के दो दल यहाँ पे के बीच में खेला जाता है। फुटबॉल को सामान्यतः एक आयताकार घास या कृत्रिम घास के मैदान पर खेला जाता है, जिसके दोनों छोरों पर एक एक गोल यहाँ पे सेट होते हैं, यानी कि लगे होते हैं। खिलाड़ियों द्वारा विरोधी दल के गोल के गोल में चालाकी से गेंद को डालना ही यहाँ पे इस खेल का उद्देश्य होता है और वही आपका एक पॉइंट्स में कैलकुलेटेड होता है फुटबॉल के मैच में। तो ये अपने पास में इन कैंडिडेट की फुटबॉल में इंटरेस्ट था, हॉबी थी, इसलिए इनसे ऐसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो आप लोग देख पा रहे होंगे कितने इंच का एक फुट यहाँ पे होता है, यानी कि एक फुट में कितने इंच यहाँ पे होते हैं। काफी अच्छा क्वेश्चन है, आप लोग जानते भी होंगे। एक फुट की अगर बात करें तो वो टोटल यहाँ पे बारह इंच के बराबर होता है, बारह इंच के समान होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो विद्युत यानी कि किसी विद्युत परिपथ में विद्युत धारा का मान ज्ञात करने के लिए किस मीटर का उपयोग में लिया जाता है? यानी सामान्यतः जो परिपथ होते हैं इलेक्ट्रिसिटी के, जो इलेक्ट्रिकल परिपथ होते हैं, उनमें विद्युत धारा का जो प्रवाह होता है उसको किससे मेजर किया जाता है, कौन सा इंस्ट्रूमेंट होता है, कौन सा यंत्र होता है? तो मैं आपको बता दूं उस यंत्र का नाम जो है वो एमीटर है। और इससे रिलेटेड अगर इंफॉर्मेशन की बात करूं तो आप लोग देख पा रहे होंगे यह सिर्फ विद्युत धारा के मान को ही मापने का कार्य करता है और इसे सदैव परिपथ के श्रेणीक्रम यानी कि सीरीज संयोजन में संयोजित करते हैं, जिसमें बहने वाली विद्युत धारा का मान समान होता है, परंतु उसके अंदर जो विभव का मान लगाते हैं वो यहाँ पे असमान होता है। तो इस प्रकार से यहाँ पे जो रेजिस्टेंस होता है, जो आर होता है, उसके अक्रॉस जब अपन वोल्टेज लगाते हैं तो उसके अंदर जो करंट का फ्लो होता है वो उसके लॉसेस के अकॉर्डिंग यहाँ पे लिया जाता है, जिसको मुख्य रूप से ओम्स के रूल्स के अकॉर्डिंग अपन इसको स्टडी भी करते हैं। और आप लोग काफी बार इसको नाम भी सुना होगा, ओम्स लॉ के अकॉर्डिंग अगर बात करें तो किसी भी सर्किट में जब वोल्टेज सप्लाइड करते हैं तो उसमें जो करंट फ्लो होता है वो उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल यानी कि समानुपाती होता है। ये सभी रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपसे इसलिए चर्चा कर रहा हूं क्योंकि साइंस का स्टूडेंट है तो इसको अच्छे से मैं डिटेल से समझाना चाहता हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आप आ चुका है। अगर बात करें डब्ल्यूटीओ का मुख्य कार्य क्या होता है और इसका पूरा नाम क्या होता है, तो मैं आपको बता दूं डब्ल्यूटीओ का जो पूरा नाम होता है वो मुख्यतः विश्व व्यापार संगठन यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के नाम से जाना जाता है। और इसके इतिहास की बात करें या फिर इसके रेलेवेंट इंफॉर्मेशन की बात करें तो 15 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे से प्रारंभ हुआ था, जब मोरक्को के एक शहर मार्केस के में चार दिवसीय वार्ता प्रारंभ की गई थी। इस सम्मेलन की अध्यक्षता की बात करें तो प्रशुल्क, प्रशुल्क एवं व्यापार का सामान्य समझौता जिसे गेट के नाम से जाना जाता है, इसके प्रथम महानिदेशक जो थे वो पीटर सदरलैंड थे। और इसी सम्मेलन में गेट को नया नाम डब्ल्यूटीओ यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन भी यहाँ पे दिया गया है। तो आप लोग कह सकते हो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जो है वो आपका गेट का ही दूसरा नाम है। इस संगठन की 1 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे में ये अस्तित्व में आया और इसके प्रथम स्थायी जो अध्यक्ष हैं वो इटली के प्रमुख व्यवसायी रेनाटो रुंगियरो हैं, जो कि विश्व व्यापार संगठन वास्तव में विश्व की भावी अर्थव्यवस्था को नियंत्रित संचालित करने में काफी एक दस्तावेज की तरह कार्य करता है, जो गेट के पुराने स्वरूप में संशोधन कर यहाँ पे व्यापार का विस्तार भी कर रहा है। काफी अच्छा क्वेश्चन है, इंटरनेशनल फॉरेन रिलेशंस से जो ट्रेड से रिलेटेड है, व्यापार से रिलेटेड है, उससे यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है, क्योंकि ये मेंबर जो हैं ये इकोनॉमिक्स से बिलोंग करते हैं और इनके पास में इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट्स हैं, तो इसीलिए इनसे इस प्रकार के क्वेश्चंस यहाँ पे पूछे गए हैं। हालांकि ऐसे ही क्वेश्चंस आपसे भी पूछे जा सकते हैं और आप भी ऐसे क्वेश्चंस को भी अवेयर होकर अच्छे से प्रिपरेशन करके जाइएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे यहाँ पे आ चुका है। अगर मैं क्वेश्चंस की बात करूं तो हाल ही में शिक्षा नीति में किए गए बदलाव कौन-कौन से हैं और यह पहले की शिक्षा नीति से किस प्रकार से अभी फायदेमंद होगी, तो मैं आपको बता दूं हाल ही में जो शिक्षा नीति घोषित की गई है एजुकेशन से संबंधित, यहाँ पे 2020 जो शिक्षा नीति है उसके कुछ पॉइंट से अपन एक नजर में डिस्कस कर लेते हैं। अगर मैं फर्स्ट पॉइंट की बात करूं जो काफी इंपॉर्टेंट यहाँ पे रहने वाला है, नई शिक्षा नीति 2020 में शिक्षा पर सकल घरेलू उत्पादन का 6% यहाँ पे खर्च किया जाएगा, जो अभी हाल ही में 4.43 यहाँ पे परसेंट जो है खर्च किया गया था। नेक्स्ट अगर बात करें सेकंड पॉइंट की, अब पांचवी कक्षा तक यहाँ पे शिक्षा मातृभाषा में इसको दी जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन के नेक्स्ट पॉइंट्स की बात करें तो मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर अब शिक्षा मंत्रालय यहाँ पे कर दिया गया है। अतः रमेश पोखरियाल निशंक अब देश के शिक्षा मंत्री यहाँ पे कहलाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, सॉरी नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो लॉ और मेडि, मेडि, मेडिकल एजुकेशन को छोड़कर समस्त उच्च शिक्षा के लिए एक एकल निकाय के रूप में यहाँ पे भारत उच्च शिक्षा आयोग यानी HECI का गठन यहाँ पे किया गया। अर्थात उच्च शिक्षा के लिए यहाँ पे एक सिंगल रेगुलेटरी यहाँ पे रहेगा, जो उच्च शिक्षा में 3.5 करोड़ की नई सीटें यहाँ पे जोड़ी जाएंगी। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो छठी क्लास में वोकेशनल कोर्स यहाँ पे शुरू किए जाएंगे। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो म्यूजिक और आर्ट्स को पाठ्यक्रम में शामिल करने का यहाँ पे बढ़ावा भी दिया जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट्स की बात करें तो ई पाठ्यक्रम को बढ़ावा देने के लिए एक राष्ट्रीय शैक्षिक टेक्नोलॉजी फोरम यानी कि NETF बनाया जाएगा, जिसके लिए यहाँ पे वर्चुअल लैब का व्यवस्था विकसित किया जाएगी। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो वर्ष 2030 तक उच्च शिक्षा में फीसदी सकल नामांकन अनुपात जो है वो आपका 50% तक पहुंचाने का लक्ष्य रखा गया, जो कि वर्ष 2018 में 26.3% था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो किसी विभाग का सेक्रेटरी बनने के लिए आपको कौन सा एग्जाम्स क्वालिफाई करना पड़ता है, यानी किसी भी डिपार्टमेंट के जो सेक्रेटरीज होते हैं, जॉइंट सेक्रेटरी होते हैं, कैबिनेट सेक्रेटरीज होते हैं, इसके लिए आपको कौन सा एग्जामिनेशन क्वालिफाई करना होता है। तो मैं आपको बता दूं इस एग्जामिनेशन के लिए आपको सबसे पहले यूपीएससी क्वालिफाई करना होगा, यानी कि यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा जो सिविल सर्विस एग्जामिनेशन यहाँ पे पर एनम यानी पर ईयर यहाँ पे करवाया जाता है, जिसमें टॉप रैंकर अगर बात करें तो आईएएस, आईपीएस, आईएफएस और आईआरएस जैसी बड़ी प्रेस्टिजियस यहाँ पे नौकरी होती है। अगर बात करें कैबिनेट सेक्रेटरी की, मैं उच्च पोस्ट से नीचे पोस्ट की बात कर रहा हूं, तो यहाँ पे सबसे फर्स्ट जो पोस्ट इसकी होती है यानी कि सबसे लास्ट रैंक की जो पोस्ट होती है वो कैबिनेट सेक्रेटरी ग्रेड एल एटीन होती है, जो कि कैबिनेट सेक्रेटरी के नाम से जाना जाती है। और ये एक एपेक्स स्केल की अगर बात करें तो इससे नीचे स्केल जो होती है वो चीफ सेक्रेटरी होता है। उसके बाद में इसके नीचे स्केल्स की बात करें तो डिविजनल कमिश्नर होता है, जो कि प्रिंसिपल सेक्रेटरीज या फिर एडिशनल सेक्रेटरी के नाम से भी जाना जाता है।
उसके बाद में बात करें तो इससे नीचे जो रहती है वो सेक्रेटरी कम कमिश्नर होता है, उसके बाद में जॉइंट सेक्रेटरी होते हैं, उसके बाद में डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जिसे आप लोग डीएम कहते हो यानी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट। उसके बाद में अगर बात करें तो special secretary cum director director होता है, उसके बाद में जूनियर एडमिनिस्ट्रेटिव ग्रेड होता है, उसके बाद में जॉइंट सेक्रेटरी होते हैं, डेप्यूटी सेक्रेटरी होते हैं, सीनियर टाइम स्केल होते हैं, एडिशनल डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट होते हैं, उसके बाद डेप्यूटी सेक्रेटरी होते हैं, जॉइंट टाइम स्केल जो होते हैं, सब डिविजनल मजिस्ट्रेट होते हैं जिसे आप लोग कहते हो एसडीएम। ये सभी जो हैं एक एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस की पोस्टें होती हैं, काफ़ी प्रेस्टिजियस पोस्ट इनको मानी जाती हैं। अगर बात करें नेक्स्ट क्वेश्चंस की तो यूजीसी किस मिनिस्ट्री के अंडर कार्य करता है, यानी कि यूजीसी जो यानी यानी जो अपना यूजीसी जो यूजीसी जो है जो काफ़ी यूजी पीजी के लिए एक ग्रांट कमीशन का कार्य करता है, वो कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर कार्य करता है? तो मैं उस मिनिस्ट्री की बात करूं तो यहाँ पे एमएचआरडी मिनिस्ट्री यानी कि आपका मानव संसाधन मंत्रालय के अधीन ये कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करेंगे तो राम मंदिर की भूमि का पूजन प्रधानमंत्री के द्वारा कब किया गया था? हाल ही में अगर बात करें तो इसकी न्यूज़ काफ़ी यहाँ पे न्यूज़पेपर में पब्लिश हुई है, आप लोग जानते भी होंगे हाल ही में राम मंदिर का उद्घाटन यहाँ पे कर दिया गया है, जो कि माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा 5 अगस्त के दिन इसका भूमि का पूजन किया गया था, राम मंदिर की भूमि का। अब ये मंदिर जो है निर्माण कार्य इसका शुरू कर दिया गया है, जिसका कि स्थापना पे कर दी गई है। माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा इसका उद्घाटन 5 अगस्त को यानी कि हाल ही में इसका उद्घाटन किया गया है। काफी लेटेस्ट न्यूज थी, आपको इस प्रकार की न्यूज आनी चाहिए क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस भी rpsc मेंबर के द्वारा काफी पूछे गए हैं और पूछे भी जा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो हाल ही में टॉप एजुकेटर अनअकैडमी के द्वारा कौन सा सम्मेलन आयोजित किया गया है? मैं आपको बता दूं, एक टॉप एजुकेशन एजुकेटर की बात करें तो ऑनलाइन यूट्यूब के माध्यम से जो पढ़ाते हैं वो अनअकैडमी के एक पोर्टल जो है काफ़ी चर्चा में रहते हैं। तो इसके लिए जो इन्होंने सम्मेलन जो आयोजित किया है वो कमांड सम्मेलन करके है, जिसमें कि कमांड नामक ये सम्मेलन 14 से लेकर 15 अगस्त के बीच में रखा गया है और अभ्यर्थी इसमें भारत के किसी भी कोने से हिस्सा इसमें ले सकेंगे। अगर आप भारतीय रक्षा एवं अर्धसैनिक बल का हिस्सा बनना चाहते हैं तो ये सम्मेलन आपके लिए काफ़ी सुनहरे अवसर के लिए काम करेगा। नेक्स्ट इसी में बात करें तो कमांड की सबसे खास बात यह है कि यहाँ अभ्यर्थियों को अनअकैडमी के टॉप एजुकेटर्स, उसके बाद में सीनियर लीडरशिप टीम के द्वारा साथ साथ कई वरिष्ठ डिफेंस ऑफिसर जो रहेंगे, जैसे लेफ्टिनेंट है, कर्नल है, ब्रिगेडियर्स है और काफ़ी प्रकार के जो जॉइंट सेक्रेटरीज भी हैं वो यहाँ पे इसमें हिस्सा लेंगे, ताकि सभी बच्चों को डिफेंस की कुछ महत्वपूर्ण बातें, टिप्स, उसकी जानकारी यहाँ पे इस, इस अनअकैडमी के माध्यम से कमांड सम्मेलन में देने की कोशिश करेंगे। और इसका शुभारंभ की बात करें तो 14 से 15 अगस्त के बीच में रखा गया है, जिसमें कोई भी अभ्यर्थी इसमें भाग ले सकता है जो कि डिफेंस सर्विस में इंटरेस्टेड है। नेक्स्ट अगर बात करें तो भारतीय संविधान को पूर्ण करने में टोटल कितना समय लगा था, यानी अपने भारतीय संविधान की बात करें तो ये पूरा बनके कितने दिन इसको लगे थे पूरा बनने में।
तो मैं इसकी बात करूं, भारतीय संविधान को पूर्ण बनने में जो इसको टोटल दिन लगे थे वो दो वर्ष ग्यारह महीने और उसके बाद में अट्ठारह दिन का समय इसको लगे थे। हालांकि ये काफ़ी बल्कि यानी कि काफ़ी बड़ा संविधान यहाँ पे भारत का माना जाता है सभी कंट्रीज में, और काफ़ी फ्लेक्सिबल भी ये संविधान है जिसमें अमेंडमेंट की भी सुविधा यहाँ पे की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो वर्तमान समय में भारतीय संविधान के भाग कौन-कौन से हैं, यानी वर्तमान समय में बात करें तो भारतीय संविधान के कौन-कौन से भाग यहाँ पे शामिल किए गए हैं भारतीय संविधान में। तो चलिए कुछ इससे कुछ जुड़ी अपनी बातें डिस्कस करते हैं। अगर बात करें भारतीय संविधान के कुछ भागों की, तो अपन पहला भाग की अगर बात करें तो पहली उद्देशिका जिसे प्रियम्बल कहते हैं, उसके बाद टोटल यहाँ पे चार सौ अड़सठ अनुच्छेद जिसमें 25 भागों में इसको बांटा गया है। नेक्स्ट अगर बात करें तो टोटल अनुसूचित जो है वो 12 अनुसूचियां हैं और 5 जो है अनुलग्न है जिसे अपेंडिक्सेस कहते हैं, और टोटल जो संशोधन है वो 104 संशोधन यहाँ पे इसमें शामिल किए गए हैं। अगर इससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन की बात करें तो अब तक यहाँ पे 124 संविधान संशोधन विधेयक संसद में लाए गए हैं, जिसमें से 103 यहाँ पे संविधान संशोधन जो है विधेयक पारित हो गए, संविधान संशोधन अधिनियम में शामिल हो चुके हैं। 124वां संविधान संशोधन विधेयक जो है 9 जनवरी 2019 को संसद में अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में जोड़ा गया था, जो कि संवैधानिक संशोधन के नाम से भी जाना जाता है। इसमें विशेष बहुमत से पास हुए, जिसके तहत यहाँ पे आर्थिक रूप से कजमो, जो कमजोर सामान्य वर्ग को शैक्षणिक संस्थाओं में 8 अगस्त 2016 को संसद ने वस्तु और सेवा का जीएसटी पारित करके 108वां संशोधन यहाँ पे संशोधन किया। तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे हाल ही में 124वां संशोधन, उसके बाद में 101 यानी कि 101 संशोधन जो है वो नए यहाँ पे संविधान के में जोड़े गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो भारत में वर्तमान पुलिस प्रशासन जो है किसकी रूपरेखा, इसकी रूपरेखा जो है वो उसके जन्मदाता, जन्मदाता कौन है? तो मैं आपको बता दूं भारतीय पुलिस शासन की जो रूपरेखा के जन्मजात, जन्मदाता जो हैं वो लॉर्ड कॉर्नवालिस हैं। चलिए इससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन की अपन बात कर लेते हैं। वर्तमान काल में हमारे देश में अपराध, अपराध निरोधक संबंधी कार्य की इकाई जिसका दायित्व पुलिस पर है, थाना तथा पुलिस स्टेशन पे है। थाने में नियुक्ति अधिकारी कर्मचारियों द्वारा इन दायित्वों का पालन होता है। सन 1861 के पुलिस एक्ट के आधार पर पुलिस शासन प्रत्येक प्रदेश में स्थापित किया गया। इसके अंतर्गत प्रदेश में महानिरीक्षक की अध्यक्षता में तथा उप निरीक्षकों की अध्यक्षता में निरीक्षण में जनपदीय पुलिस शासन स्थापित किया गया। प्रत्येक जनपद में सुपरिटेंडेंट पुलिस के संचालन में पुलिस कार्य करती है, जो कि सन 1861 के एक्ट के अनुसार जिलाधीश को जनपद के अपराध संबंधी शासन का प्रमुख यहाँ पे नियुक्त किया गया और उस रूप में जनपदीय पुलिस के कार्यों का निर्देशन भी यहाँ पे किया गया। तो सिंपली अगर मैं आपके, आपको डिस्कस करूं इस वीडियोस में तो कुछ इस प्रकार से है। वर्तमान पुलिस शासन की रूपरेखा के जन्मदाता तो है वो लॉर्ड कॉर्नवालिस है, जो कि 1861 में इसका दायित्व यहाँ पे पुलिस पे डाला गया था।
जिसमें आप लोग देख पा रहे होंगे प्रदेश का जो दायित्व है वो महानिरीक्षक के अध्यक्षता में होता है और उसके बाद में महा उप महानिरीक्षक भी होते हैं और जो जनपद यानी कि एक डिस्ट्रिक्ट जा डिस्ट्रिक्ट का जो दायित्व होता है पुलिस प्रशासन का वो सुपरिटेंडेंट पुलिस के हाथ में आता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो इंटेलिजेंस ब्यूरो किस प्रकार की एजेंसी है, यानी मुख्य कार्य इंटेलिजेंस ब्यूरो का क्या होता है। तो मैं आपको बता दूं जो इंटेलिजेंस ब्यूरो है वो सिंपली आपका एक गुप्तचर विभाग है जो कि यहाँ पे भारत की गुप्त बातों को, गुप्त एविडेंसेस को कलेक्ट करने का कार्य करता है। आम सूचना ब्यूरो इंटेलिजेंस ब्यूरो भारत की आंतरिक खुफिया एजेंसी है और ख्यात रूप से दुनिया की सबसे पुरानी खुफिया एजेंसी इसको माना जाता है। इसे प्राय आईबी के नाम से भी जाना जाता है। इसे उन्नीस सौ सैंतालीस में गृह मंत्रालय के अधीन केंद्रीय खुफिया ब्यूरो के रूप में यहाँ पे पुनर्निर्मित यहाँ पे किया गया था। यह सरकार का, सरकार के द्वारा संचालित और निगरानी एजेंसी है जो कि गुप्त जानकारी के बारे में कुछ एविडेंसेस को कलेक्ट करने में काफ़ी सहायक होती है और काफ़ी प्रकार की गुप्त जानकारी इसके द्वारा दी जाती है। काफ़ी पुरानी एजेंसी है जो कि खुफिया एजेंसी के नाम से भी इसको जाना जाता है, जिसे आप लोग इंटेलिजेंस ब्यूरो के नाम से भी जानते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, टू जी स्कैम क्या है और इसका संबंध किससे है। काफी अच्छा क्वेश्चन है, काफी पुराना क्वेश्चन भी है। तो मैं आपको बता दूं टू जी स्कैम जो है अब तक के टू जी घोटाले में भारत का सबसे बड़ा आर्थिक घपला माना जाता है। यह घोटाला साल 2010 में सामने आया जब भारत के महालेखाकार और नियंत्रक केग ने अपनी एक रिपोर्ट में साल 2008 में किए गए एक स्पेक्ट्रम आवंटन का सवाल खड़े किए। टू जी स्पेक्ट्रम घोटाले में कंपनियों को नीलामी की बजाय पहले आओ और पहले पाओ वाली नीति के आधार पर लाइसेंस दिए गए थे, जिसमें भारत के महालेखाकार और नियंत्रण के अनुसार सरकारी खजाने को अनुमानित एक लाख छिहत्तर हजार रुपये करोड़ों, करोड़ का यहाँ पे नुकसान भुगतना पड़ा था। और काफ़ी ये चर्चा में भी रहा था, आप लोग जानते भी होंगे ये टू जी घोटाला जो है ये एक आर्थिक घपला माना जाता है, जो कि आर्थिक जो भारत की अर्थव्यवस्था है उसके साथ ये समझौता किया गया था और कंपनियों से इस प्रकार के एग्रीमेंट यहाँ पे किए गए थे कि पहले आओ और पहले पाओ, और सभी प्रकार के लाइसेंस इनके द्वारा यहाँ पे रिलीज कर दिए गए। हालांकि वो लाइसेंस ऑथेंटिक नहीं थे, पर ये अगर माने तो टोटली ये स्कैम्स के रूप में यहाँ पे कार्यरत था। तो ये अपने पास में काफ़ी लेटेस्ट न्यूज़ थी, काफ़ी पुरानी न्यूज़ भी थी, तो मैं सभी न्यूज़ आपको डिटेल से स्टडी कर रहा हूँ। मैं आशा भी करूँगा आपको वीडियो काफ़ी अच्छा लगे, तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो कॉमर्स और इकोनॉमिक्स में मुख्य अंतर क्या होता है। तो चलिए अगर बात करें कॉमर्स की तो यहाँ पे आप लोग जानते हैं कॉमर्स के मुख्य जो उपयोग जो होते हैं वो अकाउंटिंग, मार्केटिंग, एचआर यानी कि ह्यूमन रिसोर्सेज, रिसोर्सेज, उसके बाद मैनेजमेंट का अध्ययन करना ही एक कॉमर्स सब्जेक्ट होता है। उसके बाद में इकोनॉमिक्स की बात करें तो इसके मुख्य रूप जो हैं वो माइक्रो इकोनॉमिक्स हैं और उसके बाद में मैक्रो इकोनॉमिक्स हैं। इसमें अपन इन्फ्लेशन, अनएम्प्लॉयमेंट, इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन आदि का अध्ययन इसमें करते हैं और इकोनॉमिक्स से संबंधित जो भी जानकारी होती है वो हासिल करने की कोशिश करते हैं, जैसे GDP, NI, national capitals, national incomes होती है, वो सभी स्टडीज में की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो अलाउद्दीन खिलजी की पत्नी का नाम क्या था? तो मैं बता दूं अलाउद्दीन खिलजी की पत्नी का नाम जो था काफ़ी अच्छा नाम था, चिमनाबाई, इसके चिमना चिमनाबाई नाम से जानी जाती थी। अगर मैं आपसे बात करूं तो ये इस आंसर पे मुझे कंफ्यूजन है, आप लोग उस राइट आंसर सजेस्ट करके मुझे कमेंट बॉक्स में सजेस्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो हाल ही में भारत के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी कि सीडीएस कौन है? तो मैं आपको बता दूं ये डिफेंस से रिलेटेड क्वेश्चंस है। तो इसके चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ की बात करें तो पूर्व सेना पूर्व सेना प्रमुख जनरल बिपिन रावत को बनाया गया था, जो कि पहले इंडियन आर्मी के चीफ भी रह चुके हैं। हाल ही में ये चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ हैं भारत के। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो राजस्थान का लोक कला मंडल संग्रहालय कहां पे स्थित है और इसकी विशेषता क्या है? तो मैं आपको बता दूं राजस्थान का लोक कला मंडल जो है वो एक सांस्कृतिक आधार पर एक कला मंडल है जो कि उदयपुर में स्थापित है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ बावन में की गई थी, जो कि भारतीय राज्य भारतीय राज्य राजस्थान के उदयपुर जिले में इसकी स्थापना की गई। यहाँ राज्य में लोक कला, संस्कृति, गीत और राजस्थान, गुजराती और मध्य प्रदेश के त्योहारों का अध्ययन भी करते हैं। अगर इससे रिलेवेंट इंफॉर्मेशन की बात करें तो दीवारों पर कलाएं जो हैं, जो कला यहाँ पे यहाँ पे टाइप की गई है जो सांस्कृतिक आधार पे, तो वो चावंड माता का, अमाज माता, नरसिंह माता, कला भेरू, शाडू माता, कल्लाजी, गोराजी, सांद माता, रेवाड़ी देव, ये सभी जो हैं कला के आधार पर उनकी दीवारों पे कलाओं के रूप में निखारी गई हैं। जो कि बात कर रहा हूं मैं राजस्थान कला मंडल की, जो कि यहाँ पे उन्नीस सौ बावन में उदयपुर में इसकी स्थापना की गई थी, जो कि विभिन्न प्रकार के सांस्कृतिक कार्यक्रमों पे आधारित है और भारतीय संस्कृति को एक कला के रूप में निखारने का कार्य करता है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी फेमस क्वेश्चंस भी हैं। ऐसे क्वेश्चंस मोस्ट ऑफली डिफरेंट प्रकार के वे से यहाँ पे इंटरव्यू मेंबर के द्वारा पूछे जा रहे हैं। तो मैं आपसे कहना चाहूँगा आपके सब्जेक्ट्स को और थोड़ी बहुत आपको जनरल अवेयरनेसेस के क्वेश्चंस भी यहाँ पे पढ़ने चाहिए और आपके सब्जेक्ट के जो जनरल क्वेश्चंस हैं वो भी आपको पढ़ने चाहिए। अगर सिचुएशनल क्वेश्चंस की बात करें तो वो क्वेश्चंस भी यहाँ पे काफ़ी पूछे गए हैं। हालांकि इस सीरीज में मैं आपके सामने कुछ ही सिचुएशनल क्वेश्चंस लेके आया हूँ। अगर बात करें बंद बरेठा बांध राजस्थान के किस जिले में स्थित है, तो मैं आपको बता दूं बंद बरेठा बांध जो है राजस्थान के भरतपुर जिले में स्थित है, जो कि मुख्य रूप से अगर बात करें तो ये एक बांध के रूप में जो भरतपुर को पानी सप्लाई करने का कार्य भी करता है और काफी अच्छा बांध, ये फेमस बांध माना जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो यहाँ पे राजस्थान में सबसे पहले परमवीर चक्र किसे दिया गया था और किस उपलक्ष्य में ये दिया जाता है? तो मैं आपको बता दूं, राजस्थान के पहले परमवीर चक्र जो हैं वो हवलदार मेजर पीरू सिंह को दिया गया था और इनको जो परमवीर चक्र दिया गया था वो उनके मरणोपरांत दिया गया था, इसकी फैमिली को दिया गया था, जो कि 1948 में इनको प्रदान किया गया था सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो अजमेर जिले के में किस खनिज संपदा का एकाधिकार उत्पादन सबसे ज्यादा होता है? यानी राजस्थान में ऐसी कौन सी खनिज संपदा है जिसका एकाधिकार अजमेर डिस्ट्रिक्ट के पास में है और यहीं इसका उत्पादन सबसे ज्यादा किया जाता है? तो मैं उस खनिज का नाम बताऊं तो क्वार्ट्ज जो है वो यहाँ पे वो खनिज का नाम है जो कि अजमेर जिले में काफ़ी एकाधिकार वाला खनिज पदार्थ माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो मानमोरी का शिलालेख राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो मैं आपको बता दूं मानमोरी का शिलालेख जो है राजस्थान के चित्तौड़गढ़ में स्थित है, जो कि 713 ईस्वी में इसकी खोज की गई थी, इसकी जानकारी प्राप्त की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो यहाँ पे राजस्थान की पहली स्किल यूनिवर्सिटी राजस्थान में कहाँ पे स्थित है? यानी राजस्थान की जो कौशल स्किल यूनिवर्सिटी जो है, जिसे आईएलडी के नाम से भी जाना जाता है, तो वो राजस्थान में कहाँ पे स्थित है? मैं आपको बता दूं वो जयपुर के जामडोली जो कि आगरा रोड पे पड़ता है, वहाँ पे राजस्थान की पहली स्किल यूनिवर्सिटी का स्थापना किया गया था। काफ़ी अच्छा इसमें जॉब स्कोप्स यहाँ पे देखने को मिलते हैं, काफ़ी प्लेसमेंट भी करवाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है? तो मैं आपको बता दूं विद्युत धारा का मात्रक जो है सिंपली एम्पियर के नाम से जाना जाता है और इसको मेजर करने का जो इंस्ट्रूमेंट है वो एमीटर होता है। ये सभी क्वेश्चन जो हैं वो साइंस के स्टूडेंट से पूछे जाने हैं जिनके बीएससी में फिजिक्स सब्जेक्ट यहाँ पे रहा है, तो उससे रिलेटेड यहाँ से क्वेश्चन उनसे पूछे गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो बल्ब में जो तंतु होता है, जो एलिमेंट होता है, वो किस धातु का बनाया जाता है? तो मैं आपको बता दूं बल्ब के अंदर जो इंस्ट्रूमेंट, जो एलिमेंट होता है यानी तंतु जो होता है, आप लोग देखते हो ब्राइटनेस प्रोवाइड करता है, वो टंगस्टन मेटल का बना होता है, जो कि काफ़ी लाइट प्रोवाइड करने में काफ़ी हेल्पफुल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो किसी चालक में इलेक्ट्रॉन किस अवस्था में पाए जाते हैं? यानी सिंपली एक चालक का टुकड़ा आपके सामने पड़ा है और उसमें इलेक्ट्रॉन जो है वो किस अवस्था में पाए जाएंगे? तो मैं आपको बता दूं उसमें स्वतंत्र अवस्था में पाए जा सकते हैं या फिर गतिशील अवस्था में पाए जाते हैं अगर आप लोग एक्सटर्नली वोल्टेज अप्लाई कर दो तो, या फिर उसमें मुक्त अवस्था में भी इलेक्ट्रॉन्स पाए जाते हैं। और जैसे अपन अप्लाइड वोल्टेज में अप्लाई करते हैं तो वो इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो सिक्वेंशियली फॉर्म में आवेश का रूप में यहाँ पे अपने चेंज हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो कालिदास जी की रचना कौन-कौन सी है, आप, आप उनमें से कोई इंपॉर्टेंट रचना आपको बतानी है। हालांकि मैं इससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन सभी आपके सामने डिस्कस कर रहा हूं, हो सकता है कि नेक्स्ट डे ऐसे क्वेश्चन इससे रिलेटेड पूछे जाएं।
तो मैं आपको बता दूं, अभिज्ञान शाकुंतलम कालिदास की सबसे प्रसिद्ध रचना मानी जाती है, जो कि छोटी छोटी कुल लगभग अगर बात करें तो 40 रचनाएं इनके द्वारा रचित की रचित हैं, जिन्हें अलग अलग विद्वानों ने कालिदास के द्वारा रचित सिद्ध करने का प्रयास यहाँ पे किया है। इनमें से मात्र सात ही ऐसी निर्विरोध निर्विरोध रूप से कालिदास की मानी जाती हैं, जो कि तीन यहाँ पे नाटक हैं, जिसे रूपक के नाम से जाना जाता है, जिसमें अभिज्ञान है, शाकुंतलम है, विक्रम विक्रम सीरियम है, उसके बाद में मालविकम मित्रम है, उसके बाद में दो महाका महाकाव्य इनके द्वारा लिखे गए हैं, जिसमें रघुवंशम, कुमार संभव है और दो खंड काव्य इनके द्वारा लिखे गए हैं, जो कि मेघदूतम, ऋतु संहार। इनमें से ऋतु संहार को प्रोफेसर कीथ संदेह के द्वारा के साथ यहाँ पे कालिदास की रचना स्वीकार करते हैं। तो ये अपने पास में थी कालिदास से संबंधित हिंदी सब्जेक्ट्स के स्टूडेंट्स के लिए, जो हिंदी लिटरेचर के से स्टूडेंट बिलोंग करते हैं, ग्रेजुएशन हिंदी लिटरेचर में किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे माउस किस प्रकार की युक्ति है, तो मैं आपको बता दूं माउस जो है एक ज्योग्राफिकल यूजर इंटरफेस की युक्ति है, जिसका जीयूआई के नाम से भी इसको जाना जाता है। माउस एक हार्डवेयर डिवाइस के नाम से जानी जाती है, जो कंप्यूटर के इनपुट डिवाइस का काम करती है। माउस के जरिए हम अपने कंप्यूटर को ऑपरेट कर सकते हैं। माउस कर्सर से हम कंप्यूटर में मई से टेक्स्ट, आइकन्स, फाइल्स, फोल्डर आदि सेलेक्ट भी कर सकते हैं। अगर मैं बात करूं इसके बारे में थोड़ी और रिलेटेड, तो यहाँ पे राइट्स नेफ्ट कीलन ने इसका आविष्कार किया था। साथ ही में अगर बात करें तो एक स्क्रॉल बटन भी इसमें होता है, जिसकी मदद से हम पेज को स्क्रॉल यानी कि ऊपर नीचे कर सकते हैं। माउस को शुरुआत में एक्स वाई पोजीशन में इंडिकेटर कहा गया था, जिसे माउस की खोज जो है वो डगलस इगन इगनबिट उन्नीस में की थी। ये भी काफी अच्छा क्वेश्चन है जो कंप्यूटर साइंस से बिलोंग करते हैं, जिनका ग्रेजुएशन में बीसीए कर रखा है या फिर एमसीए कर रखा है कंप्यूटर साइंस से, तो उन कैंडिडेट से ऐसे क्वेश्चन पूछने की काफ़ी संभावना है। आप लोग देख भी पा रहे होंगे कंप्यूटर से काफ़ी क्वेश्चंस पूछे गए हैं, काफ़ी मैंने पिछली सीरीज में भी आपके सामने अपलोड किए थे। तो ऐसे ही क्वेश्चन जो होते हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं और सभी के लिए इंपॉर्टेंट बन जाते हैं, क्योंकि मेंबर के द्वारा किसी न किसी कैंडिडेट से ऐसे क्वेश्चन कंप्यूटर से रिलेटेड पूछे जा रहे हैं। तो ये अपने पास में समस्त इन्फॉर्मेशन थी जो मैंने इस वीडियोस के सामने आपके सामने डिस्कस किया, और ऐसे ही वीडियोस हम लोग आपके सामने लाते रहते हैं डे बाय डे, जो कि अभी हाल ही में जो सीरीज नंबर अगर बात करें तो 27 का आपने डिस्कस किया। सभी क्वेश्चन rpsc मेंबर के द्वारा पूछे गए हैं, मेरे द्वारा किसी प्रकार का क्वेश्चन जनरेट नहीं किया गया, ना ही बना गया है। तो मैं आशा करूंगा कि आपको वीडियो काफी अच्छा लगे, तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें इस चैनल को। और मैं आपको बता दूं, अगर किसी प्रकार का कंफ्यूजन आपके माइंड्स में है तो दिए गए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। और अभी तक आप लोगों ने अगर इस चैनल को अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर नहीं किया तो प्लीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड सर्कल में इसको शेयर भी कीजिएगा, ताकि हमें आपका अच्छी से भरपूर सहयोग मिल सके। Thank you, धन्यवाद।